नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं संजय डबराल, आप देख रहे हैं मेरा चैनल the Himalayan diary और यह चैनल जुड़ा हुआ है Himalaya के साथ में। Himalaya की ट्रैकिंग, Himalaya के अलग अलग नदियाँ, झरने, पहाड़, पर्वत चोटियाँ, श्रृंखलाएँ, उनके ऊपर मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। साथ साथ में आपको ट्रैक्स और Himalaya से जुड़ी हुई सारी गतिविधियों की जानकारी देता रहता हूँ। तो दोस्तों, सभी हिमालयन लवर से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए सो that कि जो मेरी आने वाली वीडियोस रहेंगी उनके बारे में आपको नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है आग। आग यानी ज्वाला, फायर, अग्नि, कई नामों से आग विख्यात है। तो आज का मेरा ये टॉपिक जो आग है वो मैं Himalaya के कॉन्टेक्स्ट में आपके सामने पे पेश कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि आग की खोज आज से लगभग 10 लाख सालों पहले हो गई थी? 10 लाख साल, कैन यू इमेजिन? हमारे पूर्वजों ने कैसे उस टाइम पे इतने बड़े आविष्कार को जन्म दिया होगा। वैसे इसके पीछे कहानी बहुत है कि नेचुरल फायर, जो कि लाइटनिंग वगैरह से उनको फायर मिली तो उन्होंने उसको जला के रखा, आगे कैरी फॉरवर्ड किया, उसके बाद में वो एक कला सीखे आग को कंट्रोल करने की। तो ऐसा माना जाता है कि ह्यूमन सिविलाइजेशन में आग को कंट्रोल करने की जो कला इंसान ने सीखी वो अब तक की सबसे बड़ी खोज या आविष्कार थी। इसी आग के कारण आदिकाल में जो ह्यूमन था वो एक हंटर से फूड गैदरर बना, यानी पहले वो शिकार करता था और डेली मारता था, डेली खाता था, परंतु आग की खोज के बाद में वो खाना पकाना सीख गया, फिर उसने फूड गैदरिंग स्टार्ट करी, खेती करी और इसी प्रकार से सिविलाइजेशन आगे बढ़ती रही। इसके साथ साथ इतिहास गवाह रहा है कि जहां एक तरफ अग्नि की खोज करना एक बहुत बड़ा आविष्कार था, वहीं ये बहुत बड़ा अभिशाप भी था, क्योंकि जब जब एक कंट्रोल फायर से आग अनकंट्रोल्ड फायर में बदलती है तो बहुत ज़्यादा विनाश करती है। दोस्तों, विनाश का ऐसा ही रूप हमें Himalaya क्षेत्र में और जंगलों में लगी हुई आग को देखने के बाद में लगता है। जैसा कि हम जानते हैं कि पूरे भारत उपमहाद्वीप में मई और जून का महीना बहुत ज़्यादा गर्मी से भरा होता है तथा तापमान में बहुत वृद्धि हो जाती है।
इस अत्यधिक और भीषण गर्मी के कारण Himalaya क्षेत्र के निचले इलाकों में छुटपुट आग की घटनाएँ होना एक आम बात हो जाती है। परंतु पिछले कुछ दशकों से यह छुटपुट घटनाएँ काफ़ी बड़ी भयावह जंगल की आग में बदलती जा रही हैं, जिससे ना सिर्फ स्थानीय स्तर पर लोगों को प्रभाव पड़ रहा है, बल्कि अब इसका असर पूरे ग्लोबल परिवेश में भी देखा जा रहा है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि Himalaya को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, mainly upper Himalaya, middle Himalaya और लोअर Himalaya, जिसको कि Shivalik Range भी बोलते हैं। तो सबसे बड़ी जो आग की घटनाएँ होती हैं वो पूरे भारत के जो Himalaya बेल्ट है उसमें जो लोअर शिवालिक जो रेंज है उनमें होती हैं। Shivalik Range की इन पहाड़ियों पर चीड़, साल, देवदार आदि अनेक वृक्ष लगते हैं, जिनमें कि आग लगने की सबसे अधिक संभावनाएँ होती हैं। इन तीनों वृक्षों में से भी चीड़ यानी कि Pine tree आग के लिए सबसे ज़्यादा वल्नरेबल होता है। इसकी शंकुनुमा पत्तियाँ जो कि वर्ष भर सूख कर नीचे पड़ी रहती हैं, उनमें हल्की सी चिंगारी से भी आग लग जाती है। इसके अलावा चीड़ के वृक्ष के तने में से एक विशेष प्रकार का रेजिन यानी कि गोंद निकलता रहता है, जो कि बहुत जल्दी प्रज्वलित हो जाता है तथा एक अच्छे फ्यूल का काम भी करता है। इसी कारण से चीड़ के वृक्ष धू धू करके बहुत जल्दी जलने लगते हैं। जंगलों में लगने वाली आग के मुख्यतः दो कारण हैं। पहला प्राकृतिक कारण यानी कि नेचुरल कॉजेज़, और दूसरा अप्राकृतिक कारण यानी कि मैन मेड कॉजेज़ या हम कह सकते हैं आर्टिफिशियल कॉजेज़। जंगलों में आग लगने के प्राकृतिक कारणों में सबसे पहला कारण है बढ़ता हुआ तापमान। जैसे ही जंगलों का तापमान 46 degree सेंटीग्रेड से अधिक पहुँच जाता है तो सूखी पत्तियों में और टहनियों में आग लगने की चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। आग लगने के अन्य कारणों में दूसरा कारण जो है वह है लाइटनिंग स्ट्राइक यानी कि आसमानी बिजली का गिरना। पूरे उत्तर भारत में मई जून के महीने में, जिसको कि प्री मानसून सीज़न भी कहते हैं, तूफान और लाइटनिंग का गिरना बहुत आम बात हो जाती है, जिसके कारण कहीं-कहीं पर जब बिजली जंगल में किसी पेड़ पौधे के ऊपर गिरती है तो वहाँ पर आग लग जाती है, जो कि धीरे-धीरे करके पूरे जंगल में फैल जाती है। इन दोनों मुख्य कारणों के अलावा कुछ सेकेंडरी रीजंस भी हैं, जैसे कि पहाड़ की ढालों से पत्थरों के लुढ़कने से, आपस में टकराने से उनमें चिंगारी उत्पन्न हो जाती है, जो कि सूखे पत्तों में आग का एक कारण बन जाती है।
आइए अब हम बात करते हैं अप्राकृतिक तरीकों की, यानी कि आर्टिफिशियल वेज जो हैं, जो कि आग का कारण बनती हैं। दोस्तों, जैसे दिनों दिन इंसान का हस्तक्षेप प्रकृति में बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे आग लगने की घटना भी उसी रेशियो में बढ़ती जा रही है। बहुत बार जलती हुई बीड़ी, सिगरेट या चिलम जब लोग फेंक देते हैं तो उसकी चिंगारी से छोटे पत्तों में और फॉलेज में आग पकड़ लेता है, जो कि धीरे धीरे काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैल जाती है और फाइनली जंगलों की आग में कन्वर्ट हो जाती है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स जो कि एक जगह से दूसरी जगह रन करती है, बहुत बार उनमें शॉर्ट सर्किट होने के कारण भी जंगलों में आग लग जाती है। बहुत बार लोग अपने खेतों में उगे खत पतवार को और झाड़ियों को साफ़ करते हैं तथा उनको एकत्र करके अपने खेतों में आग जलाते हैं सो दैट वो अपने अगली खेती के लिए खेत को तैयार कर सकें। लेकिन खेतों में जलाई गई यह आग बहुत बार हवा के द्वारा चिंगारी को कहीं दूर किसी जंगल में ले उड़ाती है और जहाँ से ये आग पूरे जंगल में फैल जाती है। इसके अलावा Himalaya क्षेत्र में लोग जानबूझकर भी जंगलों में आग लगाते हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि आग लगाने से पुरानी सूखी पत्तियाँ, पेड़ों की डालें सब जल जाती हैं और एक फ्रेश नई घास मानसून के बारिश के बाद में उगाती है, जो कि मवेशियों के लिए बहुत अच्छा चारा का काम करती है। प्राचीन काल में जंगलों में लगाई हुई आग को बहुत सोच समझ के लगाया जाता था तथा इसमें मानसून की टाइमिंग को भी ध्यान में रखा जाता था, क्योंकि मानसून की वर्षा से जंगलों की अधिकतर आग बुझ जाया करती थी। परंतु आजकल मानसून बहुत अनप्रिडिक्टिव हो गया है, कभी टाइम से आता है और कभी बहुत डिले हो जाता है, जिसके कारण से जंगलों की आग उस समय तक बहुत बड़े क्षेत्र में फैल जाती है। नासा द्वारा जारी किए गए चित्रों में, जो कि सैटेलाइट की मदद से लिए गए हैं, उन्हें देख के हमें पता चलता है कि पूरे उत्तर भारत में और Himalaya क्षेत्र में आग की बहुत सारी घटनाएँ होती हैं। इन घटनाओं को छोटे बिंदु जो कि लाल रंग में हैं उनके द्वारा दर्शाया गया है। इसके अलावा अगर हम और फोटोग्राफ्स भी देखें तो हमें पूरे Himalaya क्षेत्र में Uttarakhand और नेपाल की पहाड़ियों के ऊपर से वाइट वाइट धुएँ के गुबार नज़र आते हैं, जो कि जंगलों में लगी हुई आग को दर्शाता है। अगर हम Uttarakhand की बात करें तो वर्ष 2016 में पूरे कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल में भीषण जंगलों की आग फैल गई थी। अगर आंकड़ों की बात करी जाए तो लगभग साढ़े तीन हज़ार हेक्टेयर जंगल जल के स्वाहा हो गया था। इस आग का स्तर इतना बड़ा था कि इसको बुझाने के लिए एनडीआरएफ यानी नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्स को डिप्लॉय करना पड़ा था। इतना ही नहीं, एनडीआरएफ को भी अपनी सहायता के लिए भारतीय वायुसेना को बुलाना पड़ा। भारतीय वायुसेना को भी इस आग को बुझाने के लिए मी सेवनटीन हेलीकॉप्टर डिप्लॉय करने पड़े, जिनमें कि बाम्बी बकेट लगा के पूरे जंगलों की आग को बुझाया गया।
जंगलों में लगी इन आगों का प्रकृति और मानव जीवन में बहुत बड़ा असर पड़ता है तथा इसके बहुत सारे नुकसान होते हैं। अगर हम शॉर्ट टर्म नुकसानों की बात करें तो इनमें से सबसे पहले स्थान पर आता है फॉरेस्ट कवर का कम हो जाना, जिसके बाद में pollution की समस्या उत्पन्न हो जाती है। कई सारे जीव जंतु भी इस भीषण अग्निकांड में मारे जाते हैं। इनमें से कुछ जीव जंतु तो संरक्षित कैटेगरी के होते हैं। इसके अलावा छोटे छोटे पौध जो कि एक या दो वर्ष की होती हैं, वह भी जल जाती हैं, जिसके कारण आने वाले समय में बड़े जंगल बनने की संभावनाएँ भी बहुत कम हो जाती हैं। छोटे छोटे जल स्रोत, झरने और तालाब सूख जाते हैं तथा चिड़ियाएँ माइग्रेट कर जाती हैं। कुल मिला के पूरे इकोसिस्टम पे बहुत गहरा इम्पैक्ट पड़ता है। अगर हम लॉन्ग टर्म्स नुकसानों की बात करें तो इनमें से सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट इन्वायरमेंट को पड़ता है, वह है टेम्परेचर का राइज होना। एक्सपर्ट्स का मानना है कि हर वर्ष लगने वाली भीषण वनाग्नि में पूरे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर लगभग एक डिग्री बढ़ गया है, जो कि बहुत ही बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है। हिमालयी क्षेत्र में जब किसी भी जंगल में भीषण अग्निकांड होता है तो उसके धुएँ के साथ में राख के कण भी उड़कर वायुमंडल में चले जाते हैं। एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट यह राख के कण हवा के साथ काफ़ी दूर तक बह के चले जाते हैं। यह राख के कण बाद में किसी ग्लेशियर के ऊपर सेटल हो जाते हैं, जिसके कारण ग्लेशियर का मेल्टिंग रेट और ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि ऑलरेडी global warming के कारण सारे हिमालयन ग्लेशियर बहुत तेज़ी से मेल्ट हो रहे हैं, जिससे कि जंगलों की ये आग इस सिचुएशन को और ज़्यादा वर्स्ट बना देती है। कुछ वर्षों पहले जंगलों की आग को एक सामान्य घटना के रूप में देखा जाता था। इसको एक प्राकृतिक घटना मानकर ना तो सरकार और ना ही लोकल लोग सेंसिटिव थे, परंतु अब राज्य और केंद्र सरकारें दोनों इस वनाग्नि को गंभीरता से लेने लगी हैं तथा इसके लिए एक डिजास्टर फोर्स और फंड की व्यवस्था करने लगी हैं। इसके अलावा जंगलों में चेक डैम बनाए जा रहे हैं, जिससे कि वर्षा का जल उनमें रुक सके तथा जंगलों में नमी बरकरार रहे। साथ साथ स्थानीय लोगों को भी जागरूक किया जा रहा है। फायर प्रोन एरियो में आग को रोकने के लिए पहले से ही कंट्रोल फायर कर दी जाती है, ताकि छोटी झाड़ियाँ, सूखे पत्ते सब पहले ही जल के नष्ट हो जाएँ और बड़ी अग्निकांड के लिए फ्यूल समाप्त हो जाए।
वन विभाग को अब मॉडर्न इक्विपमेंट्स तथा रेडियो कम्युनिकेशन भी प्रोवाइड किया जा रहा है, जिससे कि किसी भी छोटी आग को तुरंत उसी समय पे डॉज किया जा सके। आग लगने वाले एरियो का पता करने के लिए अब सैटेलाइट से निगरानी की जा रही है। जंगल की आग को रोकना केवल सरकार का काम नहीं है, इसके लिए भारत के हर नागरिक को सेंसिटाइज होना पड़ेगा। तो दोस्तों, यह थी मेरी वीडियो जंगलों की आग के ऊपर पे और जंगलों की आग का Himalaya के ऊपर जो इम्पैक्ट होता है उसके ऊपर पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसे अपने सभी Himalaya प्रेमी मित्रों के साथ में शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में जाके मुझे ये बताइए कि आप Himalaya के बारे में क्या सोचते हैं और उसके संरक्षण के लिए हमें क्या कदम उठाने चाहिए। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में अभी नए आए हैं और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए सो दैट आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसी के साथ में मैं Sanjay Dabral the Himalayan diary की तरफ से आपसे अलविदा चाहता हूँ। Save Himalaya, save earth and save humanity.